डियर स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे हैं अपना न्यू टॉपिक अवर बॉडी, और अवर बॉडी के में हम काफ़ी कुछ आपको बताया है हमने, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बेटा हमारी बॉडी में मैंने आज जैसे आपको बताया था डिफरेंट टाइप के ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है, जिसमें हम सबसे पहले ले रहे हैं इंटरनल ऑर्गन्स। बताया था मैंने आपको इंटरनल ऑर्गन्स जो कि हमारी बॉडी के अंदर होते हैं। इसमें सबसे पहले जो हमारा ऑर्गन है वो है ब्रेन, ठीक है। तो ब्रेन के बारे में जानते हैं। It is the thinking organ. बेटा ये जो ऑर्गन है ये हमारा थिंकिंग ऑर्गन है, ठीक है। हम जो भी सोचते हैं वो हम इसी ऑर्गन की वजह से सोचते हैं। It is also called the master organ, और ये कहलाता है मास्टर ऑर्गन, ठीक है, क्योंकि ये हमें कंट्रोल करता है। भाई ब्रेन ही हमें सारे काम करवाता है ना, चाहे हम कुछ गुड काम करें, चाहे हम बैड करें, चाहे हम अच्छा रास्ता करें, मतलब ब्रेन हमें हमारा मास्टर है। It is located inside our head. ये कहाँ होता है? ये हमारे हेड के अंदर होता है। It controls the activities of whole body. और बेटा ये ऑर्गन हमारी पूरी बॉडी को भी कंट्रोल करता है। It lies inside the skull in our head. और ये कहाँ पर होता है? जो हमारा हेड है, स्कल है, उसके अंदर, उसके अंदर ये होता है। स्कल के अंदर, हेड के अंदर ये ब्रेन हमारा होता है। और सेकंड जो हमारा ऑर्गन है वो ऑर्गन है हमारा हार्ट। अब हार्ट के बारे में जानते हैं। It is the pump pumping organ of our body. ये हमारी बॉडी के लिए पंपिंग का काम करता है। अभी पंपिंग क्या है बताइए? It pumps blood to all parts of our body. बेटा हमारी बॉडी के अंदर हर पार्ट में ब्लड को सर्कुलेट करने के लिए ये ऑर्गन काम आता है। यानी एक मशीन है जो पंप करती है हमारे ब्लड को और हर बॉडी पार्ट्स के अंदर ब्लड की सप्लाई को करती है। It lies inside our chest. और ये कहाँ है? हमारे चेस्ट के अंदर। Our heart beats about seventy to seventy five times in one minute. और बेटा हमारे जो हार्ट की मशीन है ये सत्तर से पचहत्तर बार एक मिनट में बीट करती है।
जो धक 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 हम सुनते हैं ना, उसकी धड़कन की जो काउंटिंग अगर हम करें तो 70 to 75 times in one minute, ठीक है, वन मिनट के अंदर हमारी इतनी हार्ट बीट होती है। तो बेटा आपको ये चैप्टर जो भी मैंने आज आपको ब्रेन और हार्ट के बारे में बताया है, इसको आप अपनी नोटबुक में नोट करिए बेटा, और नोटबुक में नोट करने के साथ साथ आपको ये लर्न भी करना है। So okay.